प्रेंड वेल्कम तो मैं चनल व्लोगर सत्यम गुपता तो स्वागत है आपका हमारे एक और वीडियो में तो आज का हमारे टॉपिक है ड्यूप 200 बेसिक्स मॉडल वर्सेज एंपी 15 बेसिक्स मॉडल तो वीडियो को पूरा देखें क्योंकि मैं दोनों बाइक का डेटिल कंपरिजन आपको बताने वाला हूं कि दोनों में क्या क्या स्पेसिफिकेशन आपको मिलते हैं तो जैसा कि आप जानते हैं कि यंग जेनरेशन जितनी भी है वह बिए बाइक को बाइक को जो उन्दर आने वाली बाइक से और दोनों का लुक का अच्छा है आजकल जो यंग जेनरेशन को मेटर करता है वह तैसरोटियो ये दोनों का स्टैनम यह पीरहिक का प्रदों करते हैं तो धरी कि 200 का जो प्राइज है वह लगबह आपको देखने को मिलेगा 190 थाओज अन रोड और गड़ करता है वापको आपको civics को दोनों का इंजन से में तो मिल जाता है जो कि liquid cool है with 4 stock and 4 valves और जो KTM Duke है वो 199.5 CC का है with single cylinder 4 valve तो आपको जो MT-15 में मिलता है वो SOHC engine देखने को मिलता है और जो Duke 200 है उसमें आपको DOHC engine देखने को मिलता है दोनों ही single cylinder है उसके बाद दोनों का power का बात करते हैं तो आपको MT-15 में 18.5 PS का power मिलता है at the rate 10,000 RPM और 14.7 Nm का torque मिलता है at the rate 8,500 RPM और जो Duke में आपको power मिलता है वो होगा 25 PS at the rate 10,000 RPM और torque जो मिलता है वो 19.3 Nm का मिलता है at the rate 8,000 RPM तो power wise अगर compare किया जाए तो Duke आगे है बट अगर आप regular use और daily use के लिए अगर bike लेना चाहरे है और आपको looks भी चाहिए तो MT-15 भी खराब नहीं है क्योंकि 18.5 PS का power daily use के लिए काफी होता है अगर आप racing के purpose से देखना चाहते है तो आप Duke ले सकते है द्यूक भी अच्छा bike है बट पावर उसमें ज्यादा है और आपको mileage भी आपको MT-15 में देखने को ज्यादा मिलेगा क्योंकि इसका power कम है और engine CC भी कम है क्योंकि यह 155 CC का ही है और ड्यूक 200 जो है वह 199 CC का है तो पावर वाइस के टीम आगे हैं MT-15 से बात करते हैं दोनों का ब्रेक्स का तो यह और और फ्रेंट दोनों में ही ABS देखने को मिल जाता है आपको ड्यूक 200 में और MT-15 में आपको सिर्फ सिंगल चैनल ABS देखने को मिलता है बट दोनों मे fourainable discours मैं दिस्क ब्रेक्स है मतलब airflow MT-15 में भी आपको फ्रेंट और दोनों में डिस्क ब्रेक्स मिल जाते हैं और KTM में आपको दोनों में टेक्स करता है device देखने को मिल जाता था दोनों बाइक में आपको फ्यूल इंजेक्शन मिल जाएगा और रहाबात स्टार्ट का तो दोनों ही सिर्फ आपका सेल्फ स्टार्ट है दोनों में किक्स अबिलेबल नहीं है और दोनों जो बाइक है वह दोनों में आपको आपको 6-speed gearbox देखने को मिलता है मतलब दोनों में 6-gears है गियर में कोई चेंज आपको देखने को नहीं मिलने वाला है बाट आपको میलता है अंटी 15 में टेलिस्कोपीक फोक्स मिलता है और ड्यूक में आपको डीło पी और मोनो शॉक मिलता है कथे अ precio है अब में आपको 4-0 का टैंक मिलता है और KTM Duke 200 में आपको 13.5 लिटर का टैंक मिलता है बात करते हैं दोनों की saddle height की तो saddle height आपको दोनों में same देखने को मिलता है 810 mm दोनों में ही आपको देखने को मिलता है और ground clearance बात करते हैं तो MT-15 में आपको 155 mm का ground clearance मिलता है और KTM Duke में आपको 170 mm का ground clearance मिलता है जो की KTM Duke का ground clearance थोड़ा सा ज़ादा है as compared to MT-15 दोनों में ही आपको LED DRLs मिल जाते हैं बट आपको KTM Duke 200 में halogen light मिलेगा लेकिन MT-15 में आपको LED lights मिल जाते हैं जो की देखने में काफी अच्छा लगता है बात करते हैं दोनों का tire का तो tire comparison में आपको बताते हैं MT-15 का tire size आपको मिलेगा फ्रेंट में वो होगा 118 – 17 इंच का alloy wheels और the rear में 140 x 70 का 17 इंच का alloy wheels लेगा और the KTM Duke 200 में आपको मिलेगा in front में 110 x 70 17 इंच का alloy wheels आपको देखने को मिलेगा in front में और the rear में 150 x 60 17-inch का alloy wheel देखने को मिलेगा तो tire size में KTM का जो tire size है वो आपका MT15 से थोड़ो ज़्यादा है जिसे कि KTM Duke में आपको grip थोड़ो ज़्यादा अच्छा मिलेगा as compared to MT15 तो दोनों में ही आपको 17-inch का alloy wheel मिल जाता है तो में कोई चेंज नहीं है और दोनों में आपको tubeless tires देखने को मिल जाते हैं तो टायर में भी tubeless है और कोई चेंज नहीं है but MT15 में आपको जो rare में आप जो basic model आ रहा है उसमें आपको radial tire मिलेगा बड़ागो र्यूक में वह radial tire नहीं मिलता है तो बात करते हैं दोनों का डिस ब्रेक का तो आपको MT15 में फ्रेंट में 282 mm का डिस ब्रेक मिलता है और केटियम में थोड़ो ज्यादा अच्छा देखने को मिलने वाला है MT15 के comparison में तो फ्रेंट्स मैं जितना हो सका उतना cover कर लिया हूँ इस वीडियो में अगर मैं फिर भी कुछ भूल गया हूँ तो आप comment section में मुझे बता सकते हैं मैं उसका जरूर reply करूँगा तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो फ्रेंट्स तो चैनल को जल्दी से subscribe कर ले और लाइक कर दे वीडियो को तो मिलते हैं नेक्ट वीडियो में थैंक्यू प्रेंट्स